दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों मैं पौने इंटू हाफ का एम ए बी टी में दोस्तों टेपनल टेप लगा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों किस लिए लगा रहा हूँ तो video में बने रहिए, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों मतलब म्यूनसिपलिटी का एक एक लाइन है, तो मुझे एक लाइन से दो कनेक्शन देना है। वो भी दोस्तों जो पाइप है दोस्तों एच डी पी का पाइप है, तो उससे मुझे दोस्तों सी पी वी सी में लेना है। तो कैसे करना है यहाँ पे आप देख सकते हो। सबसे पहले इसका दोस्तों female female adapter 90 degree elbow दोस्तों मेरे पास मतलब यहाँ पे था, तो इससे मैं इसका जो है कनेक्शन करूँगा। दोस्तों एच डी पी पाइप से जो है मुझे सी पी वी सी में करना है, कन्वर्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले इसको कैसे लगाना है मैं आपको डिटेल्स में बताऊँगा, और साथ ही साथ दोस्तों एक लाइन से दोस्तों दो कनेक्शन आपको करके बताऊंगा। एक म्यूनसिपलिटी का लाइन जो डायरेक्ट टैंकी में जाएगा और एक दोस्तों उससे जो है मोटर लाइन में भी जाएगा, यानी दो कनेक्शन मैं आपको करके बताऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों इसका जो कनेक्शन है मैं आपको कर देता हूँ। सबसे पहले इसके एडाप्टर जो है दोस्तों मैं लगा लूँगा। ये दोस्तों फीमेल एडाप्टर एल्बो है एच डी पी पाइप का, तो इससे मुझे दोस्तों मतलब ब्रास का थ्रेड का है, मतलब एल्बो जो है उसमें आप हाफ का कनेक्शन कर सकते हो, बीस एम एम इंटू हाफ का है जो पाइप है दोस्तों बीस एम एम का है। तो सबसे पहले दोस्तों अंदर आपको इसका मतलब सॉकेट जो है लगा देना है, उसके बाद में इसका ग्रिप को लगाना है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, और जैसे मैं लगाया ऐसे आपको बिल्कुल नहीं लगाना है। ये जो है वाशर को आपको घुमा कर लगाना है, मैं आपको खोल कर भी आपको बताऊंगा। ये जो है ऐसे दोस्तों लग नहीं पाएगा। तो सबसे पहले इसका आपको नाट पाइप के अंदर डालना है, उसके बाद में इसका प्लास्टिक का ग्रिप को डालना है। दोस्तों ग्रिप से जो है पकड़ रहता है, अगर ग्रिप नहीं रहेगा तो लीकेज हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों जैसे दोस्तों काइटेक पाइप है, काइटेक पाइप का जो दोस्तों है नोजल अंदर जाता है, इसका दोस्तों बाहर से होता है और अंदर एक वाशर होता है एल्बो के साथ, तो उससे जो है इसका दोस्तों पानी इसमें से लीकेज नहीं होता है, रुक जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले इसका मैं लगा चुका हूँ H D P, H D P pipe का जो है दोस्तों एल्बो है, एफ टी एल्बो, उसको मैं लगा दिया हूँ फीमेल एडाप्टर थ्रेड वाला। उसके बाद में दोस्तों इसमें मैं पौने इंटू हाफ का दोस्तों उसमें जो एल्बो में है एम ई बी टी लगा दिया था। उसके बाद में इसमें सी बी बी सी का एक एल्बो लगा दिया हूँ, और उसके बाद में इसमें यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले इस दोस्तों एक इंच का फोर्टी फाइव में मैं सॉल्यूशन लगा रहा हूँ, और इसको मैं ये जो लाइन है दोस्तों मोटर से पानी खींचेगा और साथ ही साथ दोस्तों रिजर्वेशन टैंक है नीचे उसमें भी पानी जाएगा। तो दोनों लाइन का मुझे कनेक्शन देना है एक पॉइंट से। यहाँ पे मैं आपको करके बताऊंगा। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एल्बो मैं लगा चुका हूँ। अब मैं दोस्तों टी भी एक लगा देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मुझे एक टी लगाना है क्योंकि दो कनेक्शन लेना है, तो बीच में मैं एक टी लगा लगा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो टी को मैं लगाकर सीधा कर लिया हूँ। और इसमें दोस्तों उसके बाद में मुझे एक बॉल वाल्व लगाना है सबसे पहले। और तो यहाँ पे आप देख सकते हो तो बॉल वाल्व का मैं दोस्तों मेजरमेंट ले लेता हूँ, मुझे 45 से ये इसमें कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे जितना बड़ा टुकड़ा आएगा उसको सबसे पहले सॉल्यूशन देकर लगा देता हूँ। और अंत में आपको बताऊँगा दोस्तों बॉल वाल्व क्यों लगाया जाता है। इसमें बॉल वाल्व बिना तो काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि दो एक लाइन में अगर पानी खींचेगा तो दूसरों को बंद करना है, इसके हिसाब से बॉल वाल्व देना बहुत ज़रूरी है। तो वहाँ पे दोस्तों जहाँ पे दोस्तों डायरेक्ट पानी जाएगा, हमेशा पानी जाता रहेगा, वहाँ पे मुझे बॉल वाल्व लगाना पड़ा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसके बाद में इसको जो है फोर्टी फाइव को मैं इसमें मतलब पहले बॉल वाल्व को कनेक्शन कर देता हूँ। एक लाइन को जो है बॉल वाल्व वाला जो लाइन है दोस्तों, ये जो है दोस्तों डायरेक्ट टैंकी में जाता है लाइन, मतलब डायरेक्ट है, इसमें कोई मोटर का कनेक्शन नहीं है। म्यूनसिपलिटी का जो लाइन है, कॉर्पोरेशन का लाइन डायरेक्ट आएगा और इसमें पानी ऑटोमेटिक भरता रहेगा। तो वहाँ पे मुझे एक बॉल वाल्व सबसे पहले लगाना ही है, क्योंकि विदाउट बॉल वाल्व नहीं हो पाएगा। एक लाइन से दूसरा लाइन में अगर डायरेक्ट पानी जाएगा, अगर मोटर में पानी जाएगा तो क्या है दोस्तों प्रेशर नहीं दे पाएगा। तो एक को अगर मोटर चालू करना है तो दोस्तों इसमें से इसका बॉल वाल्व को मुझे बंद करना है, तो उसके हिसाब से बॉल वाल्व लगाया हूँ यहाँ पे। उसके बाद मैं इसको सबसे पहले जो है कनेक्शन कर देता हूँ और अंत में आपको डिटेल्स में बताता हूँ कौन सा दोस्तों बॉल वाल्व कब चालू बंद करना है, इसके हिसाब से आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 45 से मैं इसको सबसे पहले एल्बो बॉल वाल्व में लगा दूँ और इसको भी मैं कनेक्शन कर दूँ। अब जो है दोस्तों ये टी का जो कनेक्शन है ये जा रहा है दोस्तों मोटर में डायरेक्ट। तो दोस्तों एक लाइन से आपको दो करने का यही फ़ायदा है। बाई चांस अगर आप अगर आप दोस्तों मोटर से पानी खींच के उठाते हो तो अगर दोस्तों मोटर ख़राब हो जाता है तो भी क्या है आप यहाँ पे डायरेक्ट पानी आपका जाता रहेगा। या फिर आप दोस्तों आप मोटर यूज करना नहीं चाहते, अगर आप दोस्तों मतलब पानी है जो है आपका टैंकी में स्टोरेज होता रहेगा, उसके बाद में अगर आप फ्यूचर में भी आप मोटर लगा सकते हो। तो इसीलिए एक लाइन से आप दो कनेक्शन ले सकते हो। इसके इसके हिसाब से दोस्तों मैं इसका आपको कनेक्शन करके बता रहा हूँ। तो आपको दोस्तों आसानी से आप, आप आपके भी घर में आप इसको ऐसे पॉइंट अप कर सकते हो। म्यूनसिपलिटी का जो लाइन है, कॉर्पोरेशन के लाइन से एक लाइन से दो कनेक्शन। और दोस्तों खास करके ऐसे पाइप जो है दोस्तों एच डी पी पाइप या फिर काइटेक पाइप का जो काम है आपको जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसका पाइप और फिटिंग्स काफ़ी डिफिकल्ट मतलब डिफ़िकल्ट होता है। इसका नाम भी दोस्तों पता करना पड़ता है कौन सा फिटिंग्स को आपको क्या नाम है, इसका थोड़ा डिफ़िकल्ट है, इसका नाम जानना आपको ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो है एच डी पी पाइप का दोस्तों फीमेल एडाप्टर ब्रास थ्रेड मैं लगा दिया था। उसके बाद में एम और उसके बाद में टी और एल्बो देकर दोस्तों एक लाइन जो है मोटर का कनेक्शन में गया और दूसरा लाइन जो है यहाँ पे आप देख सकते हो ये बॉल वाल्व है दोस्तों। अगर मोटर से पानी जब खींचेंगे तो यहाँ पे बॉल वाल्व को दोस्तों बंद करना है और अगर मोटर नहीं यूज कर, करना है तो दोस्तों बॉल वाल्व को चालू करना है। उसके हिसाब से ये लाइन किया हूँ, आप देख सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको video अच्छा लगा। video अच्छा लगता है video को like comment share जरूर करिएगा और इस चैनल plumber specialist को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे किसी दूसरे video के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बाय बाय।